नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news पर। मैं हूं आपके साथ राजमोहन तिवारी। बिहार का कोरोना अपडेट आज 29 अगस्त का जारी हो चुका है। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना के आंकड़े साझा कर दिए हैं। जो नए जानकारी उन्होंने दी है उसके अनुसार पूरे बिहार में जो नए संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है उसकी संख्या है दो हज़ार सतासी, यानी कल के तुलना में और परसों की तुलना में मामले आज थोड़ा ज़्यादा हो गए हैं। आज मामले 2000 से ज़्यादा आए हैं, हालांकि कुछ ज़्यादा ज़्यादा नहीं है, 100-200 का ही डिफरेंस है। तो इसके साथ ही पूरे बिहार में जो कोरोना की कुल आंकड़ा है वो पहुंच गया है एक लाख बत्तीस हजार नौ सौ पैंतीस पर, यानी कि लगभग एक लाख तैंतीस हजार के आसपास। चलिए पहले एक नजर डाल लेते हैं कि पिछले 24 घंटे में किस जिले से कितने संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है उस पर। अररिया 104, अरवल 18, औरंगाबाद 29, बांका 35, बेगूसराय बावन, भागलपुर उनहत्तर, भोजपुर 25, बक्सर 26, दरभंगा 36, ईस्ट चंपारण इकहत्तर, गया तिरपन, गोपालगंज 104, जमुई 43, जहानाबाद 20, कैमूर 5, कटिहार सड़सठ, खगड़िया 4, किशनगंज 42, लखीसराय 32, मधेपुरा सैंतालीस, मधुबनी 112, मुंगेर 25, मुजफ्फरपुर अंठानवे, नालंदा 44, नवादा 16, पटना 315, पूर्णिया इक्यासी, रोहतास बत्तीस, सहरसा चौंसठ, समस्तीपुर 80, सारण 60, शेखपुरा 23, शिवहर 12, सीतामढ़ी 30, सिवान 26, सुपौल इक्यावन, वैशाली 50, वेस्ट चंपारण इक्यासी। इस तरह पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार से दो हज़ार सतासी नए संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है। बिहार स्वास्थ्य विभाग के आज के आंकड़ों पर अगर आप ध्यान देंगे तो आप पाएंगे कि बिहार में पिछले 24 घंटे में चार ऐसे जिले मिले हैं जहां 100 से ज्यादा संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है, जिसमें एक जिला पटना भी है जहां 300 से ज्यादा संक्रमित मरीज मिले हैं, जबकि अन्य तीन जिले अररिया, गोपालगंज और मधुबनी वो हैं जहां 100 से ज्यादा संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है। जबकि 13 ऐसे जिले हैं बिहार के पिछले 24 घंटे में जहां 50 और 100 के बीच में आंकड़े मिले हैं। अन्य 21 जिलों में आंकड़ा जो है वो 50 से नीचे का है। यह आंकड़ा कल 25 जिलों का था, लेकिन आज यह आंकड़ा गिरकर 21 जिलों पर आ गया है जहां पर 50 से कम संक्रमित मरीज 24 घंटे में मिले हैं। अगर बात करें बिहार में रिकवरी रेट की, तो बिहार में रिकवरी रेट लगभग छियासी प्रतिशत के पास में बना हुआ है। और बात करें बिहार में एक्टिव केसों की, तो उसकी संख्या लगभग 17,000 के आसपास है। एक्टिव केसों में लगातार गिरावट जारी है। जांच की अगर बात करें तो लगातार बिहार में 1 लाख से ज़्यादा जांच हो रहे हैं। और अगर बात करें बिहार में कोरोना से जान गंवाने वालों की संख्या की, तो बिहार में अब तक 674 से ज़्यादा लोगों ने कोरोना से जान गंवा दी है। तो ये था आज का बिहार का कोरोना अपडेट। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।